एंडी टीवी के दर्शकों का खास स्वागत है यह बेहत खास यानि बेहत खास मुलाकात भारत के प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मूदी के साथ हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं सर आपने वेस्ता के बीच में समय निकाला आपका बहुत-बहुत धन्या रशकार समझेजिए और एंडी टीवी के सभी दर्शकों को बहुत रशकार समय चैनल और साथ डिजिटल प्लैट्फॉर्म के एक बड़े नेटवर्क हो गये हैं अभी-अभी हमने एंडी टीवी प्रियास करें तो मेरा पहला सवाल आपसे यह होगा कि आपने दो वाकियों का प्रियोक किया एक अध्या में कि अब एक हजार साल की बुनियाद रखी जा रही है और सौ साल का एजिंडा बन रहा है जो मोदी यूब के तीसरे अध्याय में जिसकी जहलक मिलेगी और दो हज पुर्व में नहीं सोचता हूं और मैं कि बड़ा कॉंप्रिहंसिव और इंटिग्रेटर एप्रोच होता है कि दूसरा कि सिर्फ मीडिया एटेंशन के लिए काम करना यह मेरी आदत में नहीं है कि और मुझे लगा कि किसी भी देश के जीवन में कुछ ट्रणिंग पॉइंट आते हैं अगर उसको हम पकड़ ले तो बहुत बड़ा फाइदा होता है कि जीवन में विचे से जन्म Δिन आया मनाते हैं काूं उसका बर जाता नहीं चीज बन जाते हैं वैसे जब आजादी के 75 साल हम मना रहे थे तब मेरे मन में 75 तक्सिमित नहीं था मेरे मन में 100 साल थे आज़ादी के 100 साल और अगर देश के सामने और मैंने जिसी इंस्टिटूट में गया सब कहा भी बाकि सब ठीक आप अपना देश जब 100 साल का होगा तब आप क्या करेंगे तो इस प्रकार से एक तो मेरा रहता है और हमने 25 साल को रखते हुए सब्सक्राइब काफी मन्थन किया लाखों लोगों से ने इंपोर्ट लिये शायद मैं तो पंदरा बीस लाग तो यूज की तरफ से मेरे पास विजाब आये और एक जिसको कहें मन्थन महा मन्थन हुआ है बहुत बड़ी एक्सराइज हुई है और उस में से और कुछ तो अफ पर सबके सुझावने लिए हैं और हमारे उसको भी मैंने बाटा है पचीस सार फिर पांच सार एक सार सौ दिन इन स्टेज वाइस उसका मैंने एक पुरा खाका तियार किया है चीजे जूड़े की इसमें हो सकता है एक चीज छोड़ दी भी पड़े लेकिन मोटा मोटा हमार पचीस दिन और अभी जोड़े हैं कि मैंने देखा कि यूथ बहुत उत्साहित है और जो उमंग होता है उसको अगर चनलाइट कर देते हैं तो एक्सका बेज़ता था है और इसलिए मैं पचीस दिन सो दिन प्लस पचीस दिन का एक काम करना चाहता हूं अब्सक्त हमने माय लौच किया है आने वाले दिनों में माय भारत को किस पकार से देश की गवां को जोग और मैं युवाश सक्ति को कि इसने देखने के आदढ़ धालो कि उनको बड़े सपने साकार करने के लिए उनके है भीप में चेंज केसे लओं उस पर मैं फोकस करना था और आज मैं दुबारा कह रहा हूं कि अब देश कि कुछ ऐसी घटनाएं घटी जिने के लिए मजबूर कर दिया अब वो घटनाएं घट रही है जो हमें हजार साल के लिए उज्वल भविश्क की तरव ले जा रही है तो मेरे मन में साफ है कि यह समय हमारा है यह भारत का स थोड़ना नहीं है आपने बिल्कुल ठीक कहा और इसके लिए जो आपके बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं उसमें एक जो बड़ी चीज उभर के आई वो था इंफ्रास्टक्चर पे काम साड़ा पुल हाईवे साच परसेंट से ज्यादा बन गए एरपोर्ट दबल हो गए लोग बहुत ट्रैवल कर रहे हैं दरसल इतनी तेजी से सब मना उसके बाद भी चोटे पड़ रहे हैं तो आप इसको अभी इंक्रिमेंटल ग्रोथ देखते हैं या इसमें भी कोई नया फोकस आपके मन में है एक तो आजादी के बात लोग कुलना करते हैं भी हमारे साथ जो आज दूर का सोच रहा है अब लोग घुलामी के दबाव में कहो या पता नहीं भारत के लोगों का मन ही नहीं है इसी मिजाज में हम चलते हैं और मैं मानता हूं कि इंफरा सेक्टर का रुप्यों भारत देश में पहुत पार है इंफासेक्टर का पहले मटलब यह उता था यह न सब्सक्राइब करने लगा और रिव्यू करकर मैंने उसको गति देने हैं कुछ हमारा माइंडसेट है हमारी ब्यूरक्रसी सरदार सामने कुछ कोशिश की थी अगर वो लंबे समय रहते तो हमारी सरकारी व्यभस्ताओं की जो मुल्भूत खाका होता है वो नहीं आया हुए गवर्मेंट अफसरों का ट्रेनिंग क्या होगा सरकारी अफसर को पता होना चाहिए आखिर उसके लाइब का परपर्स क्या है उसका यह तो नहीं कि मैरा प्रमोशन कब होगा और मेरी अच सेमार का है थे एक प्रकार से इंप्रा सेक्टर में भी फिजिकल इंफा सक्ट सौशन इफ्रिसक्टर ट्कलालॉजिकल फर इंफर्शसक्टर के इन तीन स्टेप में भी एक और बात कि उसके अनुस्क्वाल वह एने स्कोप स्केल एंड स्पीड उसके साथ स्कील होनी चाहिए यह चारों चीजे अगर हम मिला लेते हैं मैं समझता हूं कि हम बहुत कुछ एचिव कर लेते हैं और मेरी कोशिश यही होती है कि नोटे-बंत तीन में विवे असा निदे निए का कर आए हूं तीस दिन आया हूं हूं हो सकता है मैं आने वाले दिनों में और कम कर दूंगा यहाने मुझे का मचलब यह नहीं हैं कि कर्स्रक्शन की प्रक्रियां में भी गति आनी चाहिए हर चीज की तरब में ध्यां करता हूं एक आपका ध्यान होगा बहुत कम लोगों का है और मैं मानता हूं कभी आप पूरा एक प्रोग्रेम कर सकते हैं टीवीचेंग गति शक्ति जैसे दुनिया में हमारे डिजिटल इंफ्रास्टर की च पूरे भारत में कहीं भर भी कोई भी इंफ्रास्टर का प्रुजिक करना है लॉजिस्टिक्स खर्च को कम करना है लॉजिस्टिक्स अपर बशाना है गति शक्ति ऐसा प्रेट्पर मैंने देखा मैं जब पहली बार इसको लॉंच किया तो राज्यों के चिप सग्रणी से इ कि अब आप हमारी गतिशक्ति पेटफरम चोट डेटा है स्टीन हंडेड लेटाहिन है कि आप कोई वसी चीज़ डाणो खोंगस्रीफाय कर सकते हैं कर सकते हैं या बड़ी उनिक चीज़ है इनफास्ट सब्कारिम में भोट बड़ी सुइधार रहती है इसलिए IGL लगते है दुनिया में बहुत बड़ा काम हुआ है और मैं प्रगति में तो करता हूं इंफा सेक्टेर की मजबूति के लिए करीब अधर वत आप प्लस या ज़ार या बारा के लाग करोड रुपिया जो पहले कभी डेट के लाग करोड दो लाग करोड पर है इतना बड़ा जंप अब रेल वे रेल्वे में भी अधुनिक रेल्वे बनाने के दिशामे का इतना ही नहीं जी हमने ऑन्मेन क्रोशे उस समस्या को पूरी तरह जीरो कर दिया है यह एक प्रकार से सभाई देखिए चीज में एक बारी किसे ध्यान दिया गया हमने हम रेल्वे ट्रैक का उप्योग आपको खुशी होगी पहले हमारी यहां गुड्स ट्रेन थे यह पैसेंजर ट्रेन थे मैंने उसमें यात्री ट्रेन की परमपार जैसे रामाइंट सरकेटी ट्रेन चलती है एक बार पैसेंजर अंदर गया पूरा अठारा बीदिन की पूरी य वैसा जहिंतिर सक्षेत्रों की यात्रा चल रही है द्वादस जोतिलिंग की चल रही है बुद्ध सरकेट की चल रही है यानि इंफ्रास्रेक्ट्र को बनागर के छोड़ देने से बात बनती रही है हमने उसका अप्टिमम यूट्रिलाइजिशन का भी प्लान साथ-साथ कर चाहिए और उस देशा में हम काम कर रहे हैं बहुत बढ़िया आपने जो एक जिक्र किया भी से मुझे यह समझना आया जो हिड्लाइन है वह यह की बीरोक्रेसी में आपने बहुत परिवर्तन अल्रेडी किये हैं आपने सरदार पटेल का भी हवाला दिया तो मुझे लगता पॉसेस बहुत बढ़ी चीज हैं और मैंने इस पर बढ़ दिया तेंगी इंस्टिटूशन को पुरी करा हमें बदल दिया है टेक्नोलोजी का भरपुरूपयों हमारे हर लेवल पर कुद्धिशा में हम बल दे रहे हैं अब रिकूर्टमें में भी मैंने लोग लेवल के जो जाता है हो सकता है उसमें दो तिन परसंट ऐसे लोग भी आ जाएंगे जो शायद ना होते तो अच्छा होता लेकिन बेहिमानी से परसंद लोग आ जाते हैं तो अच्छा ही है कि चलो हम इसको दूछरी बात है कि कि आजकर मेरे कैमिलेट में बढ़ी महातोजनी परंप्रा से लिए पर्लामेंट का भी कोई भी लागा है या कोई भी तो ग्लोबल स्टांडर्ट के नोट आती है तुनिया में उस फिल्ड में कौन सा देश सबसे अच्छा कर रहा है उसके कानूनियम क्या है हमें वह करना है तो हमें कैसे करना चाहिए यानि अब मेरे हार कैमिनेट न कि बाते करने से बनता हैं दुनिया में बढ़िया क्या है बताओ हम उससे कितने दूर है वहां जाने का हमारा रास्ता क्या है अब जैसे हमारे यहां करीब तेरा सो आइलेंड से आप हैरान हो जाएंगे में जब आकर के पूछा तो हमारे पास को रेकॉर्ड को सर्वेई निए को मेरे स्पेस टर्म उप्योग करके भारत के पास जितने आइलेंड से उसका सर्वे किया है कुछ आइलेंड तो करीब करीब सिंगापूर की साइज कि इसका मतलब भारत के लिए है नए सिंगापूर बनाना मुश्किल काम नहीं आगर हम लग जाएता हूं हम उद्धिशा में आगे बढ़ रहा हैं यह बिरोक्रिसी में चेंज डिसीजन में बेकिंग में चेंज बड़ी योजनों को अंजाम देना उद्धिया में काम कर रहे ह यह आपने बड़ा इंट्रेस्टिंग जिक्र किया सिंगापूर का एक उधारान दे करके तो फिर यह अनुमान लगाना गलत नहीं होगा कि इस बात जब हम लोग इंफराटक्चर या डेवलप्मेंट की बात कर रहे हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें हो जाएंगी बहुत कांती भारत में देख रहे हैं कि शायद मैं समझता हूं कि गरीब को एंपावर्मेंट का सबसे बड़ा साधन डिजिटल डिवलुशन है और समानता कम करने में डिजिटल डिवलुशन बहुत बढ़ी मदद करेगा मैं समझता हूं कि ए आई आज दुनिया मानती थी मानना शुरू किये एए मैं भारत पूरी दुनिया को लिट करेगा और हमारे पास उस प्रकार के टैलेंट हमारे यूथ है बहुत कुछ कर सकता है दूसरा भारत के बाश्य विवित्ता है बहुत है हमारे डेटा की थाकत बहुत है दूसरा आपने देखा होगा मैं अभी कंटेंडर को मिला था गेमिंग वालों को मिला उन्हाने एक बात में जो बढ़ा इस्वरी जना करें बोल मैंने यह तना यह पैल रहा है बहुत सब्सक्राइट बहुत हाँ में दुनिया में डेटा इतना महगा है तो इतना महगा पड़ता है भारत में बहरत के लोग आते हैं इतने में पांच लाइस जादा कामन सर्विस सेंटर कृप पांच लाग से ज्यादा प्रवाइब और बड़े गाउं में दो तिन तीन और प्रवाइब और सामान्य आदमी उसको रेलवे रिजर्शन करा ना है वह अपने गाउं में कर लेता हूं जो सेंट्रिक जो ब्यवता हुई है इसका बहुत प्रवनांस में अपना फिलोसभी है उसको मैं कहता हूं पी-टू-जी-टू मैं कहता हूं प्रोव पीपल्ट गवरनांस पीटू-जी-टू तो यह अगर जब हम करते हैं मैं याँ नियूर्क में प्रफिसर और काफी बाते हुई उनके साथ डिजिटल की वेकरें तो मुझे सुझाव देते हैं कि मेरे देश में डिजी लोकर है जब मैंने उनको मोबाइल फोन में सारी चीजे बताई तो इतने वह उत्साइद हो गए दुनिया जो सोते हैं उसे भी कई कदम हम इस डिजिटल के दुनि से पूरी दुनिया जी ट्वेंटी के अंदर चर्चा थी जरह हमें इसका मॉडिलिक दिजिए तो काफी हम कर रहा है यह बिल्कु सही कहा आपने कि डिजिटल में जो पब्लिक डिजिटल इंफ्रार्ट्रक्चर भारत ने बनाया है वो दुनिया भर के देश आप से अब कॉ उसका अनुभः बताओं आज कल दस में से नौ लोग जो छोटे रोजगार वाले हैं उनको आप कैश्ट देना चाहूँ तो दस में से नौ लोग मना करते हैं कि कैश्ट नहीं लेंगे यह बड़ा परिवर्तर है। देखे कि यह रेडी पत्ती वाले लोग हैं उनको बैंक पैसे नहीं देते हैं यह मेरा डिजिटर पे इंट्राशिकर का फायदा हुआ रेडी पट्री वालों को बैंक से लोन बें उनके पैसा आमको जमा हो जाते हैं और हड़ रेडी पट्री वाले के हां आपको QR कोड मिलेगा उसको मालूम है कि मैं इसका उप्यों को उसको बात भी बढ़ा है उसका एक चीज़ और आपके जो ग्रोथ के विकास के टार्गेट हैं उसमें अग्री कल्चर से लोगों को शिफ्ट करना और मैनुफेक्चरिंग को बढ़ाना पी एलाई की सफलता बहुत सारे सेक्टर्स में बहुत अच्छी रही लेकिन यहां पर हमको लगता है कि बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है ताकि लोग भारत में प्रेड्यूस करें आईफोने के एक्जामपल है और उसको एस्ट्रापॉलेट करने की जरूरत है इस पर क्या सोचे जिन लोगा ने बाबा साब आब बेरकर का अध्यन किया है नहीं बाबा साब बाज लेटाओनने उसकी अंदेखी की बाबा साब कहते थे कि देश में इंडेस्ट्याल डिवॉलूशन बहुत जरूरी है कि क्योंकि देश का जो जमीन का माली काहिंने वह एक्ट्री कल्ट्टर में कुछ नहीं कर सकता है उसके लिए इंडेस्ट्री लिवालूशन का षिस पर जीतना बोज हम कम करेंगे आज उस पर बोज बहुत है उस परोज कम करने के जरूत है यह बोज कम करने के लिए कानूं काम नहीं कि न kadar इस्पिकेसिन तब होता है जब आपकी डी सेंट्राइज में में इंडिस्ट्रिव में नेटवरक हो तो अगर दो बेटे हैं तो एक बेटा के काम में चला जाएगा एक बेटा खेती समालेगा तो खेती पर जो बोज है वो थोड़ा कम हो जाएगा तो एग्री कल्चर को वाइबल बनाना मजबूत बनाने के लिए इंडिस्ट्रिय डिवलेप्मेंट जुरूरी है हम एग्री कल्चर का कि करने वाली इंडिस्ट्री जितनी ज्यादा बढ़ाते हैं तो सिधा सिधा फाइदा है अधरवाइज हम डाइवर्शी परकेशन की तरफ ले जाए उसका फाइदा है मेरा गुजरात का अरुभव रहा है गुजरात तो एक ऐसा राज्य है जिसके अपने पास खुद के रख भुगा थे एक जगा तुमां लेते हैं रूझ जगह में देते तो कि पर देते ओर भी सिर्फ में से रिवर्टूर्ट्टर में है इंडिश्टर में रिवर्डूश्टर अए है अउमेरा आनुभव यहां मुझे बहुत कामा रहा है और उसके कार्ण मेरे और हमारी इं के पहचान बन रही है और उसमें वेल्यूडेशन हो रहा है कि अब आज देखे भारत में बहुत बंदे संभावना है हमने स्पेस को उपन अप कर दिया में इतने स्टार्ट आप साय है कि सारे स्टार्ट आप टेक्नोलोजी को लीड कर रहे हैं याने कोई अब कोई हम मॉबैल फॉन इंपॉर्टर थे लिए आज हम मुबैल फॉन के दुनिया के स्टार्ट मैनुफेक्चर हो गए है बिल्कुत और हम दुनिया के अंदर आज हमारा iPhone एकश्पोर्ट कर रहे हैं दुनिया में सात में से एक iPhone हमारी होता है बिल्कुल वैसा ही मैं बता हूं गुजरात में ज़ो मेरा Diamond का रुए अध– hottor Diamond वो होते हैं जिस पर किसे से हिंदुस्तानी के हात ही निच ड्रीज में देख रहा और वो है ग्रीन डायमंड का लेब डायमंड का दुनिया में बहुत बड़ा मार्केट हो रहा है जब गुजरात था तो थोड़ी शुरुवात के थी तहीं अब काफी बढ़ रहा है और आने वाले दिनों में लेप ग्रॉण डायमेंड में भी हम काफी प्रगति करेंगे हैं सेमिकंडॉक्टर हम कुछी दिनों में चीफ लेकर क्याएंगे और मैं मानता हूँ टांस्पोर्टेशन के साथ जूड़ी हुई चीफ का जो कारोबार है उसमें हो सकता है हम हब बन ज सब्सक्राइब करीब 21,000 करोर का डिफेंस एक्सपोर्ट हुआ है हमारा देश नजीना हर चोटी चीज भार से लाते थे तो हमारे जो एंट्रप्रणर से उनको भी लगा है बना सकते और दुनिया हमारे लिए खरीज रही है तो मैंस मताओ कि भारत पुरी तरह इंडस्ट्र सब्सक्राइब करने के लिए जिग्यासा और दिल्चसपी बहुत है लेकिन वह सोचते हैं कि कुछ बोल्ड डिसिजन आपकी तरफ से नई सरकार की तरफ से बड़े जरूरी होंगे ताकि वह बड़ा इंवेस्ट्मेंट आए और इस स्केल को जिसकी कल्पना आप ही करते हैं उसको बहुत बढ़ा सकें पहली बात है कि इंडिस्ट्री बाहर से लोग जो बाते हैं वो सिर्फ भारत सरकार देख करके आए उतने से बात बंते नहीं स्टेट गवर्मेंट और लोकल से गवर्मेंट टीनों में एक शुत्तता चाहिए नीतियों में अगर मान लीजिए एक भारत सरकार एक पॉलीश बहुत दुरीं इंडिस्ट्री आती है वारत सरकार पारत तो यह जमीन नहीं हो क्या करेंगा तो किसी स्टेट को है कि जरा देखो बेंड़ाए अश को भी एक बात बंते हुआ को तो स्टेट की पॉलीसित मैं चाहिए फिर जिस गाउं में जा रहा जिस शहर में जा रहा है उस शहर के जो कानून है वो उसके अनुकुल होने चाहिए तो मैं जो इस अब बिजलेस का जो मुमेंट चलाया उसके पीछी मेरा इरादा इदा केंदर सरकार राज़ा स्थानिय स्वरा सुझाए तीनों की निने ऐसे हो इन चीजों के लिए अनुकु प्रदा हो अब धीरे धीरे हर राज्यों में वह इस फर्दा आ रही है वो अपने नियमोमेटिक ठाक कर रहे हैं विरो कैसे कोई मुमिलाइज कर रहे हैं अगर मुझे राज्यों का सहीयोग मिल गया तब तो मैं मानता हूं दुनिया में कोई व्यक्ति भारत के सिवा कहीं न दुकाबला चल रहा है और आप चुक्की डबल डाउन करते हैं कि इस ऑफ लिविंग के लिए लोगों की जिन्दगियों को खुशाहाल बनाना है तो कुछ इन्वेस्टर्स को यह आशंका होती है कि फिस्कल डिसिप्लीन का क्या होगा मेरे केस्प में किसों को आशंका नही है कि जिन लोगाने मेरे गुजरात के कारकाल को देखा है कि मैं फाइनांशल डिसिप्लीन का बहुत आग रही है कि अधर वाई की कोई देश चलनी सकता है फिसकल डिफिसिट उसका एक होता है अभी आपने देखा हो कि चुनाव के पहले मेरा बजेट आया है सब के पुरान होस्ति आपके पास फिसकल इस अवेलेबल था खर्च करते मुझे मालूं है कि मुझे गरीबी से देश को मुक्तर करना है तो घरीब को आउसर देना होगा गरीब गरीबी है नहीं चाहता है जो मार निकलना चाहता है उसको हाद पकड़ने वह और इसलिए हमने अब देखे देशिट न उन्होंने स्विकार निकिया उसका साइड इफेक्ट इतना हुआ जी और जहां फिस्कल डेफिसिट को आप एने एक पकार से उसको मैं मनतों रिलिजियसली फॉलो करना चाहिए महंगाई बढ़ती है दुनिया में क्या हाल हुआ बाटो दुनिया में अभी भी महं स्वाइब करना है ने हमारे दूसरा में देखा है कि जैसे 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 टैक्स अब करोगे आपका रिवेन्यू बढ़ता जाएगा लोग ज्यादा आप देखेर करीब कर डबल लोग हमारे इनकम नाइक बने वालों की संख्या हो रही हैं जीएसटी रिजिस्ट्रेशन में बहुत बड़ी संग्या बढ़ लिए उनको भरोशा भी सरकार के तरफ सो कोई दिक्कत नहीं है तो लोग आप देश के लिए दूसरा उसको विश्वात है मेरा पैसा टैक्स पर का पैसा बहुत दूसरा है वैलफेर का विश्व है मैं वैलफेर को कि एक प्रकार से भारत के सोशल इंफ्रासेकर का एक बहुत बड़ा महत्वा का हिस्टा मानता हूं अगर हम वैलफेर स्कृम को टार्गेटेड करें और क्वालिटी ऑप लाइप के साथ जोड़ के करें तो वह एसेट बन जाती है और आपने देखा हूं कि मेरे हर काम में वैल कि अच्छी जिन्दगी जिनने के आदर लग जाए तो अच्छी जिन्दगी जिने के लिए खुद भी प्रयास करता है तो मेरी वैलफेर स्की में का सारा मट्रब यह है आप जैसे मैं अनात्य मुप्तित देता हूं तो इसको भी कुछ ने कूशनूशंचे जोडता है कि मैं कितने लोगों को नोगों सब्सक्राइब कितने लोगों को डोजगार कितने लोगों बाजार के सेटोरियों के तरफ से बिलकुल नहीं पूछना चाहता हूं सर आप से लेकिन वह यह है कि आजकल नए युवा भी इंवेस्टमेंट में बहुत आ रहे हैं और मेरी अपनी राही है कि इस बार बाजार ने इलेक्शन का उटकम पहले ही समझ करके बहुत तेजी से उ हमारी सरकार ने maximum economic reforms किये हैं और प्रो एंट्रप्रनेर्सी पॉलिशी हमारी एकॉनोमी को बहुत बड़ा बंद देती है हरको जाएगा हम 25,000 से आतरा सुरू की थी 75,000 पहुंचे हैं यह अपने आपने दिन्या में हमारी इज्जिक प्रतिश्णा भरती है दूसरा जितने ज एकॉनोमी को बहुत बड़ा बल मिलता है और मैं तो चाहता है थोड़ी रिस्क टेकिंग कपसिकी बढ़नी चाहिए बहुत जलूरी होता है सोच सोच कर गए क्या करूंगा ऐसी जिनगी जीने से बाद बात बनते नहीं है और चार जून जैसे आपने कहा जिस दिन चुनाओ का नतीज आएगा आप उस हपते भर में देखना की यह भारत का स्टॉप मार्केट के लिए उसके सारे जो उनके प्रोग्रेमिंग के जो प्रोग्रेमिंग वाले सारे उनके ठक जाएगे जी बिल्कुल अब आप देखें प्येशु इसकी कंपनियों का शेर कहा पहुंचा ह प्येशु के सहर तो गिर्णा उसका उन्हों उसका मटले भी होता था गिर्णा हाँ यह मेरा का है कि प्येश्यू तो बंद करने की तरफ आप जाएंगे लेकिन अब तो प्येश्यू आप मार्केट में उसका वैल्यू बढ़ राजी अने गुना बढ़ रहा है जी है जी एचेल चार हजार करोड का प्रफिट यह कभी एचेल के इत्यास में नहीं है जी तो मैं मानता हूं कि बहुत बड़ी प्रकति काईश्यू अब एकॉनमी गवर्नेंस से थोड़ा सा पॉलिटिक्स की तरफ चलें और रोजगार का मुद्दा उठाएं तो उसमें विप कि मानों बलके बिना संद्रों ही नहीं होता है रुपी है होता नहीं होता है मैन पावर लगता है मतलब की रोजगार के अउसर बनते हैं और विपक्ष की बेरोजगारी की जो बाते हैं उसमें कोई मुद्दा कोई सच्चा नजर नहीं आते जिए मैं मानता हूं कि परिवारवादी पार्टियों का इस देश की युवा में क्या बढ़्डावाए हैं को कुछ समझ नहीं है अब जैसे स्टार्टप दोजार चौदा के पहले कुछ सेंकड़ों स्टार्टप थे जी आज सबालाग स्टार्टप है और यह स्टार्टप याने प इस और यह वह लोग हैं 20-25 साल के बेटे-बेटी आएँ अब देख लेना जी पूरे दुनिया में गेमिंग के दुनिया में भारत बाड़ी कर आऊ इसारे बश्यक्त करने वाले मांन के चलिए उसे क्रेटइव एंटरेंड में से अप क्रेटव एकानोमी की तुरफ हम वाले मार्केट को श्यार करेंगे यह जो बहुत बड़ा आफसर बन रहा है अब ग्रीन हाइड्रोजन पर दुनिया का अब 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 देशमा करीब 17 एर्पोर्ट है अज करीब डेट सो एर्पोर्ट हो देश में हमारे देश में कूल हुआ है मेरे अंदाज है कोई कितने प्रकार के लोगों को रोजगार मिलता और इसलिए यह जो नेरेटिव है पुलिटिकल फिल्में जो लोग है वह आज से तीस साल पहले चलते हैं वह उसी और रिचंट नहीं किया जी वही गाड़ी बजाते रहते हैं अब आपको मानूं है जो रेकॉर्डर चीज रहत स्क्राइल जो आजी होगी है अथेंटिक एदिश करो नए sırब जनड हूए है यह इपेले में हैं आपकोडम होता वह हवावाजी में होता लिए सात साल में शब्लों से ज्यादा नए सरकारी नोकरी तो मैंने बहुत बड़ा भ्यान चला है और लोग कहते हैं मुझे चिलाते दे कि नोकरी दिने में इतना हो अब इस कॉज ग्रूप का जो रिपोर्ट आ है वह बड़ा इंटरेस्टिक है उचे ने कहा कि पिछले दस साल में हर वर्ष पांच करोर पर्सन यर नाने बाइत चीजों को लिया है फैसे यह करना है तो कितने वड्रून एपरण वर्च यह है असा नहीं कि कागजों में दिखती हैं मैं वो नॉन गवर्मेंट जो अलग अलग ववस्ताएं हैं उससे जो बाते हैं ति उसकी मैं कर रहा हूँ जा नहीं यह इंपॉर्टन बताया अपने की लेबर फोर्स पर्टिसिपेशन तो काफी रहा है सर यह पहला चुनाव है जो दरसल बोरिंग चुनाव है सबसे अतिहासिक चुनाव है जिसमें जनादेश क्या आएगा यह पहले से मालूब है तो अभी हम लोग डिबेट चलाते हैं थोड़ी बहुत इसको कितनी सीते हैं किसको कितनी सीते हैं तो साउथ इंडिया और इस्ट इंडिया को ले करके आपने बड़ा भरोसा जाहिर किया है कि इस बार वहां बीजेपी को बड़ी सफलता मिले साउथ इंडिया और इस्ट इंडिया पर आप ओवर कॉंफिडेंट तो नहीं है पहली बात है कि मैं कॉंफिडेंस होता है तो भी गभी जताता नहीं हूं ओवर कंपिरेंस में जीता नहीं कि मैं जमीन पर नित्य झीवन को हिसाब किताब करके कदम रखने वाला इनसान हां अट सोचता बढ़ा हूं दूरका हूं लेकिन जमीन पर जुड़ा रहता हूं देखे दक्षिन भारत का हो या पुर्वी भारत का हो या उत्तर भारत का हो या बद्ध्य भारत का है देश की जन्मन में स्थीर है कि यह काम करने वाली सरकार है देश को आगे ले जाने वाली सरकार है हमारा भला करने वाली सरकार है हमारी समस्या का उसको समझ है ऐसी सरकार है जो हमारी समस्या जब नागरी को पता कि मेरा दूख उसको पता है डॉक्टर को अच्छा कौन लगता है आपको अच्छा डॉक्टर वो लगता है आपको जाते अग्यां कि वह जिसको पता रहता रहता है आज देश को लग रहा है कि सरकार को हमारे दुखों की चिंता है हमारे सपनों का उसको अंदाज है और जो हमारे सामर्थ को हमेशा बढ़ाने के लिए प्रयास करता है और इसके कारण में मानता हूं कि भारती जननता पार्टी किस्त्याद सब्सक्राइब अब यह हट गया है लोग शांती से जीने लगें व माँ को कितना आनद होता है कि बना बच्छा सही दिशामें जाएगा वो भले जंगल पर रही है इसको लगता है यह मेरे बच्चों की भविश्ट देखता है चिंता करता है आज देखेंजी हिंदुस्तान के हर कौन में नौर्थी देखिए बंगार देखिए आसाम देखिए उड़ी सा देखिए तेलु को बासे स्ट्रेट देख लीजिए करना पड़ रही है आप जमुकश्वी में देखिए लागे मद्दाता साथ 40% दोग बोड करने जाये साथ 40 साल के बाद इतना वोटिंग हो सरकार के पती भरोसा है और इसलिए मैं कहता हूं कि इस चुनाव में भारत की जनतापार्टी को अन्य हिस्टोरिकली एक बहुत बड़ा चुकि आपकी ऐसी मान्यता है ऐसे में जो विपक्ष के गडवंधन की परिस्थिती है उसमें विरोधाभास भी सामने आते हैं मंता बैनर जी ने कहा कि मैं तो एलाइंस में ने रहूंगी फिर कहा कि अगर सरकार बनेगी तो मैं सरकार को बाहर से समर्थन दूंगी अखिले पर निरनायक तोर पर तै करूं की वोट देना है तो यह विपास की जो परिस्थिती है जो लोगतंत्र को बचाने की गारंटी देता है उसकी हलत पर आपकी राहे पहली बात है हमारा देश का या दुनिया में कोई भी वह इतना बड़ा देश आप जिसको देने जा रहे हो जानते हो गया उसका नाम पता है कि अनुबहों का पता है उसकी क्षंता का पता है तो यह देश की जनता देखती है कोई पार्चि अपने नाम बताएं या नबताएं हो तोलती है और हमारा बहुत है दूसरा इंडी अलाइंस का मुझे बताज दीजिए इन डिया इंडी अलाइंस की कोई गतीविती दिखती है और फोटो अपने पहली इंडी इंडी अलाइंस की मिटिंग में जितने चहरे से जाते कोई कोई क्वाइजनड की कोई स्ट्राटेजी क्या कुछ नहीं हर को विश्वात नहीं हो सकता है तूसरा अगर कॉंग्रेस के सबसे विश्वस्त साथी को तो लेप्ट जिसके मन में कमिटमेंट है कि भाजपा वाले जाने चाहिए उससे बड़ा कमिटमेंट तो कोई हो नहीं सकता इन्हों ने जाकर के केरल में उसी को पराजीत करने के लिए उसके खुद खड़े हो गए और जो भाशा का प्रयोग हुआ है केरल की चुनाव में पूरे देश में इसी भद्धी भाशा अभी तक उप्योग में नहीं आई है मुख्यमंत्री तक के लोगों ने जिस प्रकार से कॉंग्रेस के लिए बोड़ा है अब यह कि लोगों की में बात कर रहा हूं अच्छा यह बात फिक्स हो गई है यह सारे नेता है ज्यादा तर जमानत पर है तीसरी बात है यह सारे आप बिठा ओगे तो लगे कि यह उसका बेटा यह इसका बाप यह इसका बाप यह आने ऐसा साप लगता है कि आपने बच्चों को सैट करने के लिए इंडी एलाइस को जान बने की कोशिश कर रहे हैं देश के बच्चों का भविष नजरी नहीं आत हूं देश की लोगों का व्रिश्वास जीश सकते हैं हमारा 10 साल का मझूद सरकार का ट्रकार कर आतंगवाद के खिलाफ हमारा काम हो 52 का का मोझे induct torn करने हमारी इनश्य व भूख है आइस मत्त देश की जन्ता थिसन आर को देखती हैं और उसको तोलती है और इसलिए देश के सामान ने मानवी ने मन बना लिया है कि भारत को बहुत आगे ले जाना है तो भारतिय जनकापार्टी एंडिये एक विश्वस्त चंगटन है विश्वस्त लीडर्शिप है और जिसको हम जानते हैं जिसको हम ट्राइल ले चुके हैं जिसको हम नाप चुके हैं और इसलिए उनको रिश्ट लगता है सहज समर्धन लगता है यह यह कंफर्ट लेविल जो आपने कहा वो सही है चुकि ऐसा बढ़िया positive महाल बनावा है momentum आपकी तरफ है ऐसे में दो सवाल और हैं जो विपक्ष वाले आपके बारे में उठाते हैं उसमें से पहला यह है कि appeasement की बात आप हमेशा करते रहे हैं उनका कहना है कि communal color तो आपने भी दिया है यही कह कह करके उन्हाने राज़देती चलाई है और कभी-कभी हम भी सोते थे कहां चलो समल के चलो लेकिन जब मैं हर चीज को देखता हूं और जब यहां बैठकर करके देखता हूं कि इनोंने स्वाए संविधान का अपनान किक bets किया नहीं संविधान सरवकत संभाव की बात कर आ ने लोगसं कि हम नने सौम परदाई की और संवड़का अब्र वडवएं करजिचंजी है और संपरदाई से भाए चाना तो फिर जाती यानि एक तरफ संप्रदाइगी फिर एक जाती को उठाना यह उन्होंने खेल यही किये अब मुझे लगता है कि मुझे जिसको कहना है कि इन लोगों के पापों को मैं खुले करके रहूंगा अज़िक करके और में साथ सबका साथ और के और जनको tylko इसलिए मेरी योजना है सचुरेशन हर नाभार्तियों को हैंड़ परसेंट जब मैं 100% कहता हूं तो सच्चा सामाजिक जिए जब और उसको उसको मिल गया उसको जाता है इसके पर भरोसा होजाता है हर आप उनकी कि ऱृप है करना ही है कि भी मैं जो 80 करोड लोगों को मुक्त देता हूं मैं कह सकता था कि भी मैं इसको दूंगा इसको नहीं दूंगा मैं नहीं करूंगा कि मुझे सप्पाशाथ सप्पाविकास इसी मंतर पर चलना है उन्होंने वोट बैंक के लिए जी सब्सक्राइब कर दिखाना है और यह लोग है जो अपनी सत्ता सुक के लिए देश को तोड़ सकते हैं वह आपके हर सपने को तोड़ सकते हैं अब आप देखें इनके मैनिफेस्टों में ही हिम्मत की है ठेके है वो कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट धर्म के आधार पर दिए जाएंगे अरे पर कोई चीज बनाना है तो ब्रीज बनाने के कि पास है एक्सपलिंस की इसके पास है रिस्रोस इसके पास है टेक्निकल मेनिक्वावर किसे उसको ब्रीज बना अब ठेके देंगे वो ब्रीज क्या मनेगे जी क्या होगा मेरे देश का विपक्ष एक और आशंका जाहिर करता है वो यह है कि देखिए 400 सीट तो इसलिए मांग रहे हैं तुकि इनको समिधान बतरता है पहली बात है भारतिय जनता पार्टी के नेत्रुतों में आर्ड्रेडी उननीस से चौबीस 400 सीट है हम जीत करके एंडिये 360 करीब आये थे और एंडिये प्लस हमारा 419 से 24 लगातार रहा है तो 400 सीट और समिधान को जोड़ना मुर्षता परी उनकी बात्चीत है सवाल यह है कि यह लोग हाउस को चलने ही देना नहीं चाहते हैं और दुनिया जब 400 सीट के देखते हैं तो उनको लगता है कि भी हाँ यह पारिवार कांग्रेस पार्टी के समिधान को सुतार करता है संविधान नहीं नहीं सिन्हें द्रामा किया रहूगा देश के कॉंग्रेस पार्टी और क्यों कि इनको आखी कर इसको इलेक्टर राष्ट्री अध्यष्ड को को हटाना पड़ा इस परिवार को खुश करने लिए सिता नम केश्री कॉंग्रेस के दिश्ट थे व्यवस्ता के तहद बने हुए थे कोई मुझे बताए वे उनको बात्रूं में बन कर दिया गया रातो रात उठाकर के बाहर साइक दिया और मेडम सोनिया जी कॉंग्रेस की अ कि ये कॉंग्रेस के जीतने आज पदादी करी है वे कब कॉंग्रेस के मेंबर बने थे देश को डिकलर करें उतने समयधान के हिसाब से अपने केसरी जी का जिक्र किया तो डिस्क्लेमर देना मुनासिब होगा कि उस वक्त में वहां मौजूद था जब उनको भगाया गया थ दूसरा इन्होंने समयधान के साथ क्या किया है मैं तो कहता हूं जब पहला समयधान बना उस समयधान की आत्मा भी है और एक समयधान का स्पिरिट और शब्द दोनों है समयधान की आत्मा क्या थी तो समयधान निर्मातों ने बड़ी बुद्धिमा ने की थी कि जो लिखी इतने चीज जो रखी जाएगी वह बर्तमान और भविश्च के लिए होगी लेकिन हमारा इक भव बुद्काल है हमारी भव विरासत है उसका क्या करेंगे फिर तो समीधान बहुत बड़ा होना जाएगा तो उन्होंने बड़ी बुद्धी पुर्वा का समीधान को चित्रों स मढ़ह सारे चीटर भारत के 1000 साल की पानित नहींने पहला काम क्या किया संविधान की पहली प्रत को डिम में डाल दिया और बाद में चीत्रके विन एम उन्होंने कासा 500 आगस के बाके हिंदू ठान शुरू कर दिया हीम अपने परिवार कर दूसरा उन्होंने क्या किया प्रुदियों कि अभी व्यक्ति कि आज़ादी पर कैची डाल चलाने का किया डिस्रिक्शन दा ! कर गया उसके आत्मा पर पहला प्रहार था फिर सम्हिदान की भावना पर उन्हों ने प्रहार किया कैसे कि आप्टी फिटी स्काड़ दुरूपयों करके सब बार देश की सरकारों को बड़ा और फिर इंद आए अन्य प्रकार दिया इस हद तक उन्हों प्रविद्धान का प्रविद्धान को यह कानून ला रहे थे शाहबानों का सुप्रिम कौर्ण का जज्जमेंट उखाड करके फैंक दिया और समिधान को बदल दिया तो वोट वेंक के राजनिती करनी थी मिडिया पर फिर से एक पर इमर्जेंसी जैसे दिनर को मिडिया बड़ा अंदोलन हुआ वह वो चुनाव के दिन थे तो वह थोड़े अठक गए डर गए थोड़े लेकि वो रुख गया है फिर उनके सुपत्रा यह साजादेजी जी कि व्यतों कुछ को हैं नहीं एक MP कि सिवा केमिनेट की निर्णे को वह उन्हें प्रेस्वांपर्थ के अंदर कागर्च फाड़ दिये का में हुआ का समभिधान की बात करते हैं जो चारा चौरी में भावनाओं को तोड़ते हुए जब विमेन आरक्षन बिल आया था पार्रमेंट के अंदर बिल की प्रत को उन्होंने छीन दिया और फार दिया और संसर को आखरी दिन था चालीच सिल सम्विधान के साथ गोर अपमान करने वाली लोगा सम्विधान सथ पर करके नाच रहे जूट बोल रहे हैं एक सवाल और सर जिसमें कि भारत ने आपके नेत्रतु में गजब का काम किया है वो है दुनिया एकदम बदल गई है जो सोचते थे कि हम दुनिया चलाते हैं वो डिफेंसिव में भारत इंडिपेंडेंट और एग्रेसिव पॉलिसी लेकर के आया है जाहिर है कि इसको लेके भी आपकी बड़ी योजना है लेकिन एक विशह है वह है पड़ोसी देशों का उस मामले में रिष्टों को मैनेज करने में चुनोटिया है हमारे सामने अधार रहा है एक इस्ट पॉलिसी है हमारी विदेश नेती के आधार पहले रहता था कि कौन कितने दूरी पर रखते हैं अब हम कहते कौन कितना निकट है तो हमने विश्व के साथ एक स्थान बढाया हुआ है और प्रोस में कॉंपिटिशन भी काफी है हमारी कोशिश है उसके वाल मैं बहुत समय से आप से पुछना चाहता था सर् वो यह है कि बहुत सारे नीती निरमाता आपको लेकर के विसमित रहते हैं कि यह जो पॉलिसी बनाते हैं जो डिजाइन बनाते हैं यह कैसे इन चीजों को तयार करते हैं मुझे ऐसा लगता है कि आप रेयर आकल यात्राएं बहुत की हैं आप बहुत ज्यादा घूमे हैं आपको ट्रैवल ने कितना शेप किया है एक तो आप में सही आकलन किया है यह मेरा सोभागी रहा है कि मैं परिवराजक रहा हूं और इसलिए शायद हिंदुस्तान के 90% से ज्यादा डिस्टिक ऐसे होंगे जहां मैंने रात्री मुकाम किया है मेरे यह राजनीतिक जीवन के पहले की बात है और दूसरा बिना रीजेवरुशन को ट्रेंड में घुना हूं मैं जनरल बोगी में खड़े-खड़े हो करके ट्राविलिंग किया है तो जमीनी दुनिया है उसी से मैं जुड़ा भी हूं और उस कि दूसरा हमारे देश में जितने प्रधान मंत्री आए वो गालियासरे ही ज्यादा निकले हैं बहुत क म प्रधान मंत्री हैं ऐह चिन्होंने राज्य की अनदर सरकारों में काम किया हूँ जिनोंने किया को क्म समय के लिए किया और बहुत पम लोगों के मुका मैं ऐसा व्यक्ति हूँ ऋखलों जो लमबे समय तक प्रतुछी न राज का मुखे में तरक्षा या तो जन आकांट्शाहों से में परिचित था जन तो मेरे पास एक अनुभाव का बहुत बड़ा खजानाग है दूसरा मैं जीवन भर अपने आपको विद्ध्यार से मागता हूं तो मैं एकडेमिक वर्ल से शीखने का प्लयास करता हूं वह क्या सोचते हैं मैं जो डुनिया है उनको समझे का चाहता हूं जो आज कल मैं बजेट बनाता हूं तो बजेट के बाद मानूं इंफ्राइब करके उसे जुड़े लोगों का बश्यूप करता हूं किसान है तो किसान मुख्यक निकर पाता हूं तो अगले बेश्यूप करता हूं तो मैं भूले मन का इंसान हूं दुनिया भर की चीजें वजेविदेश हो समीश मैं चीजे लेकर मैं आपको छोटा उदार दताता हूं कि मैं बजब जपान गया है बहुत सार पहले की बात है कि मैं सीम तो था जपान पर मेरे पास थोड़ा समय था चलो फड़ा बाहर जाते हैं तो फुट्पाथ पर मैं ने चलने के लिए नीचे रखा जाता है तो मैंने उसका स्टड़ी किया तो बस टेंड आया तो उनके लिए मोड था सब तो तो मैंने उसकी मोबाइल फोन पर फोटो ली उस समय भी मैं मोबाइल फोन कैमरा वाला रख रहा है मेरा शौक टेक्नोर्जी का था जैसे ही मैं एमदापत पहुंचा राग को दस में पहु करो तुम सुबह आजाओ जार मुझे तुम में सब बता रहा है तो मैंने प्रिंट आउट हो के निकाल कर रहा है सुबह आया मन को करता को मारी जो का करें एक फुटपात बनेगी वह हम यह चीज करेंगे ताकि प्रग्या चक्षो को काम आने में अच्छी मुझे चीद तु मैं चीजे मेरी काम करने प्रोसेसिंग शुरू हो जाता है अब मुझे आज है जब कोरोना आया है यह बड़े बड़े नोबल प्राइज बिने रहा करके मुझे दबाव गालते थे कि नोटे चापो नोटे बाटो यह जो आजकल अमीर अमीरों को गलिया देते हैं वह समय पहली मेरी प्रावलिटिव बनी चोटे चोटे लोग है उनको मैं टाकत दो वह चलने चाहिए तो मैंने चोटे लोगों को क्रेडिट गरेंटे के तिसामें बल दिया उसका प्राणवी हुआ है हमारे स्मॉल मिडियूम स्केल के इंडिस्ट्री नहीं और मुझे प्रता था आगर मैं तीन मैंने इसमें निकाल गूंगा तो फिर मैं चीजिए बाहरा आजबा और हुआ है कि हम बहुत तईसी से बाहरा निकाल आए है और दुनिया आज लड़ रही है तो जब नीतियां बनती है तो आप एकडिमिक का रागुए से मेरी नीटियों को नहीं तोर सकते हैं नहीं कैसे नहीं को हैं तूसरा नेती सही बना सकता है जिसका नीजी स्वार्थ नहीं कर रहे तया ल котором घुन हैए मेरे पाट्य का भ़रा होगा मोदी का थोगा मोदी से पीसरी नियुका को भऽाजन होगा सब when मैं वो सब मेरे जीवन में है नहीं तो स्ट्रेट में मेरी पॉलिसी बन पी है और उसका मुझे बहुत पाइदा होगा है बिल्कुल सर आपसे आखरी सवाव इसी से जुड़ा हुआ भारत के बहुत सारे नौजवान लड़के लड़कियां उनके मन में ख्वाब है बताते नह है कि उनको भी मोधी जैसा लीडर बनना है तो आपकी जो रेर क्वालिटी है एक तो है सेल्फ टॉट लीडर्शिप की दूसरी है आप जिन्होंने आपसे डील किया हो बताते हैं कि आप एक्स्ट्रा ओडिनरी गुड लिस्नर हैं आप सुनते बहुत हैं लोगों को और ये कि उनको आप जैसा बनना हो तो किया करें मैंने काम किया था को विडर के समय करता है अब उसकूैर की जह равно करेंश हो आज का पहले बारात पात्ता साथ साथ दिन रहती थी तो कैसे रहते थे पूछो क्या होगा इसे यह परिवार के लोग कैसी जिनगी जीते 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 हैं पहुंचे तो आप उसे कनेक करोगे इसको खोजना चाहिए है पहले कैसा अगमें रहते ती जना देखो तो एक एक चीज को समझने को जो नवजबान कि मैं इस पच्चातर साल की आत्रा को जानना समझने का तो आगे की आत्रा का वह इस हिस्सेदार बनेगा उसके इसमें लीडर्सिफ के क्वालिटिव प्रदा होगी उसको लगे के मैं मेरे आगे के लोगों नहीं तना किया है मैं कुछ यह उसका इंस्पिरेशन बनेगा दूसरा बनने कर खाब लेकर चलेगा तो कभी निराशा जल्दा जाएगी कुछ करने का इरादा लेकर करके निकलेगा तो कर करते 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 संतोस दीरे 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 संतोस का विस्तार होता जाएगा आप जो संतोस का विस्तार है वो सामर्त का विस्तार बन जाता है और वो उसको लीडर बना सकता है और मैं तो चाहता हूं देश में वैसे ही लीडर से जितनी जादा निकले उतना देश का लाब होगा जहां बात आपने समात किये वहां से उत्व अध्यादम पर अलग चर्चा करने का एक अलग सत्र करना पड़ेगा आपके पास समय की कमी है आपका बहुत भाहुत धन्यवाद भूश्कार सब्का मैं मानता हूं कि लोकतंतर के उत्सव में तो बहुत कम समय बाकिर रहा है चाहत सब्सक्राइब करने के लिए मैं नहीं जा रहा हूं कि अब सरकार पांच अलाव साल देने के लिए चला पिन दबा कर गया जाओ वह को डिए नहीं जा रहा हूं मैं मेरे देश को चलाने का भागीदार बन्ठाओं इक उत्सव की रूप में चला ना चाहिए तब बहुत प्रा